दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो मैं लेके आ चुका हूं आज एक नया वीडियो, कुछ नया टॉपिक। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है, तो आप इस वीडियो को कर देना लाइक, और आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको एक घंटी दिखाई दे रही है, इस घंटी को ऑल पर सेट कर लेना ताकि हम कोई भी नेक्स्ट वीडियो लेके आए वो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आए। तो आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूँ कि आप अपने टेक्नो को मोबाइल को कैसे reset कर सकते हो। टेक्नो के मोबाइल को reset करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। मेरे पास आप देख सकते हो ये रहा टेक्नो सेवन स्पार्क सेवन प्रो। तो आपको मैं इसे reset करके बताऊंगा आप कैसे reset कर सकते हो जो। तो गाइस reset करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। अब आपको अपने फ़ोन के अंदर जहाँ कहीं भी सेटिंग हो आपकी फ़ोन की टेक्नो की, उसे ओपन कर लेना। मेरे फ़ोन में आप देख सकते हो ये रहा टेक सेटिंग, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग को ओपन करने के बाद में गाइस अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ऐसा इंटरफेस आएगा तब आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे सबसे लास्ट में लास्ट में आ जाना। लास्ट में लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम का, तो आपको सिंपली सिस्टम के ऊपर क्लिक करना है। सिस्टम के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा reset ऑप्शन, तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में गाइस अब आप यहाँ पे कैसे reset करना चाहते हो यहाँ पे अपना मोबाइल को आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख लेना। यहाँ पे erase all data factory reset, आप अगर आपने पूरा फ़ोन को reset करना है तो आपको सिंपली इस नीचे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद में गाइस आपको यहाँ पे गो इट के ऊपर क्लिक करना, उसके बाद में आपका अपना फ़ोन reset हो जाएगा टेक्नो का। हालांकि मुझे अभी reset नहीं करना तो मैं ऐसा जाता हूँ बैक। अगर गाइस आपका फ़ोन को reset करना है तो आप कुछ इस प्रकार reset कर सकते हो अपने टेक्नो के फ़ोन को। I hope आपने हमारी इस वीडियो को बिना स्किप किए देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि आप कैसे टेक्नो को फ़ोन को reset कर सकते हो। आपको समझ आ गया तो आप इस वीडियो को कर देना लाइक, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। बाकी मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, अपना ख्याल रखना, धन्यवाद।